फ्लॉप के स्टार बिल्ले बिल्ले Himanshi Khurana और अब तो Controversy क्वीन भी इन्हें कहा जा सकता है, क्योंकि Controversy करना ही इनका काम है। वो हमेशा यही चाहती हैं कि कुछ ना कुछ Controversy सोशल मीडिया पर इनको लेकर चलती रहे और जिस तरह से ये झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ बोले जाती हैं ना, लोग सच में यही कहते हैं कि आप थकती नहीं झूठ बोलते हुए और लोगों को कॉपी करते हुए। यार कैसी लड़की है ये, और अब salman khan को बीच में ले आई है। salman khan पर भी बड़े-बड़े झूठ बोलने से पीछे नहीं हटती। भाई Controversy जिसे चाहिए ना वो सबको बीच में ले आता है, वो सब किसी को नहीं छोड़ता। इन्होंने यूट्यूबर्स को नहीं छोड़ा, इन्होंने Controversy के लिए Shehnaaz का नाम लेना नहीं छोड़ा और अब इन्होंने salman khan को भी नहीं छोड़ा। और तो और बिग बॉस के मेकर्स की भी वाट लगाई है इन्होंने, बिग बॉस के मेकर्स को भी नहीं छोड़ा। इन्होंने दिया है एक इंटरव्यू इनके किसी प्रोजेक्ट के चलते, हमें, हमें नहीं पता कौन सा प्रोजेक्ट है, बट इन्होंने एक इंटरव्यू दिया है जिसमें Himanshi Khurana ये कहते हुए नजर आए कि राखी सावंत ने इनका मजाक उड़ाया, वो भी तब जबकि salman khan खुद इन्हें कॉम्प्लीमेंट दे चुके हैं, इन्हें ऐश्वर्या राय कह चुके हैं जब वो बिग बॉस 13 में स्टेज पर आई थी, उन्होंने एंट्री ली थी। हाय हाय हाय, लोग कितना झूठ बोलते हैं यार, कितना झूठ बोलते हैं। कौन से बिग बॉस की बात कर रही है ये? क्योंकि जो बिग बॉस हमने देखा है उसमें salman khan ने इन्हें ऐश्वर्या राय बिल्कुल भी नहीं कहा है, बल्कि जब इनसे पूछा गया था कि shehnaaz Gill अगर पंजाब की कैटरीना कैफ हैं तो आप क्या हैं, तो खुद ही इन्होंने अपने मुंह से कह दिया था कि सर लोग कहते हैं ऐश्वर्या राय, और तब सभी लोग बहुत ज़ोर से हंसे थे और salman khan ने तो सिर्फ यही कहा था वाह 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 वाह। तो भाई इस तरह के झूठ जो ये इन्होंने बोल दिए हैं इंटरव्यू के समय, तो अब ये क्लिप बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है।
और।
इसी बीच इनका एक झूठ और सामने आ चुका है जब उन्होंने मेकर्स पर बिल फाड़ दिया है। Himanshi Khurana ने कहा है कि जब salman khan ने मुझे कॉम्प्लीमेंट दिया, ऐश्वर्या राय कहा, तो वो क्लिप दिखाई नहीं गई, मेकर्स ने उसे कट कर दिया और जब मेरे मुंह से बुलवाया गया वो चीज़ें मेकर्स ने दिखा दी है। तो भाई मेकर्स भी झूठे हैं, salman khan भी झूठे हैं, लेकिन ये सच्चाई की मूरत, महानता की देवी, बस यही सच है। तो भाई क्लिप्स तो वायरल होंगी ना, जब इस तरह की चीज़ें आप बोलोगे, Controversy करने की कोशिश करोगे तो चीज़ें तो वायरल होंगी ही सही। और अब इनका नया जो टारगेट है वो यूट्यूबर्स है, तो भाई यूट्यूबर्स कभी किसी के हाथ नहीं आने वाले। और Himanshi Khurana ने तो यहाँ तक कह दिया है कि यूट्यूबर्स जो हैं वो पेड पीआर हैं और मैं भी इन्हें खरीद सकती हूँ। तो भाई हम तो लास्ट में बस इतना ही कहना चाहेंगे कि जो जैसा होता है ना उसे सभी लोग वैसे ही नज़र आते हैं। और जिस तरह से Himanshi Khurana बातें कर रही हैं और जिस तरह के इंटरव्यूज़ दे रही हैं, भाई वो अपना लेवल खुद ही दिखा रही हैं। वेल गाइस, क्या है कहना आपका इस बारे में comment करके मुझे ज़रूर बताइएगा। video psnd आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you guys.